Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacy law and ethics का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फोर, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं सेल ऑफ ड्रग के बारे में कुछ बातें कि सेल को लेकर के, ड्रग की सेल को लेकर के इस एक्ट में क्या क्या बातें हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है, सेल्स ऑफ ड्रग। स्टार्ट करते हैं इसको हम लोग, अपना कलर ले लेते हैं हम लोग, थोड़ी सी थिकनेस बढ़ा लेते हैं इसकी और स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है ये सेल, सबसे पहले सेल को डिफाइन कर किया जा रहा है, ठीक है। सेल मे बी डिफाइंड एज, ठीक है, रुक जाता हूं थोड़ा सा, बता देता हूं, कॉपी पेन लेके बैठना है, मैंने पहले बताया था जब भी लॉ की क्लास चलेगी, pharmacy law and ethics की क्लास चलेगी, कॉपी पेन लेके बैठना है। बहुत से वर्ड्स यहां पर इंग्लिश के डिफिकल्ट होते हैं, बहुत सी लैंग्वेज यहां बड़ी घुमावदार होती है इंग्लिश में, जिसको मैं सिंपल शब्दों में समझाऊंगा और उसको तुम्हें लिखते हुए चलना है, ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं। तो sale may be defined as the process of passage of article. Article का रास्ता, पैसेज, पैसेज क्या होता है? रास्ता, किसका? आर्टिकल। आर्टिकल यहां पर कौन है हमारे पास? ड्रग्स। तो ड्रग के रास्ते की बात हो रही है यहां पर, from the manufacturer to the consumer, कि आखिरकार सेल का अल्टीमेट मकसद क्या है, जिस फैक्ट्री से बना है ना, हम कह सकते हैं मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर से अल्टीमेटली कहां पहुंचना है? कंज्यूमर। मैन्युफैक्चरर से अल्टीमेटली कहां पहुंचना है? कंज्यूमर के पास। अब मैन्युफैक्चरर के बीच में यहां पर बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, वेयर हाउस होगा, वेयर हाउस से माल सप्लाई होगी, कहां जाएगी, जो बीच में कई बार वो होते हैं सेकेंडरी रहते हैं हमारे पास, माल उठा करके जो पूरे डिस्ट्रिक्ट का या पूरा तीन चार डिस्ट्रिक्ट का एक स्टॉकिस्ट होता है वहां पहुंचेगा, ठीक है ना, सिंगल स्टॉकिस्ट के पास। वहां से फिर जो डिस्ट्रिक्ट के होलसेलर होते हैं वहां तक पहुंचता है, होलसेलर से रिटेल शॉप के पास पहुंचता है और वहां से कंज्यूमर के पास पहुंच जाता है। तो अल्टीमेटली ये जो पूरा रास्ता तय किया गया, इस पूरे रास्ते की बातें यहां पर होने वाली हैं। ये सब कुछ किसके अंदर आता है? सेल ऑफ ड्रग के अंदर आ गया, पैसेज ऑफ आर्टिकल। क्लियर होगी बातें? आगे आते हैं। There are two general types of sale, मतलब कि यहां पे दो टाइप की सेल है जनरल टाइप की, एक रिटेल सेल और एक होलसेल। ये हमारे अंडर में रहेगा, जिसके मतलब क्या कहते हैं, हमको यहाँ पढ़ना है और समझना है। सेल यहाँ पे हर लेवल पे हो रही है, लेकिन ये दो सेल हैं तो अल्टीमेटली एकदम कंज्यूमर के पास जाके पहुंच जाती हैं। रिटेल सेल क्या होती है? It's mean sale whether to a hospital और अ डिस्पेंसरी।
और मेडिकल एजुकेशनल और रिसर्च इंस्टीट्यूट और any other person other than sale by way of wholesale dealing, ठीक है ना। तो यहां पर क्या हो गया, होलसेल के अलावा रिटेल सेल हो रही है यहां पर, चाहे मीन सेल वेदर टू है किसी हॉस्पिटल को, किसी डिस्पेंसरी को, मेडिकल को। अब बोलो मेडिकल, हाँ मेडिकल है ना, मेडिकल के पास एक मेडिकल से दूसरे मेडिकल जा रहा है, किसी एजुकेशनल, अ, मेडिकल एजुकेशन को जा रहा है, रिसर्च इंस्टीट्यूट को जा रहा है, या किसी पर्सन के पास जा रहा है, other than sale by way of wholesale dealing. Wholesale के अलावा इन सब के पास जो खरीदारी हो रही है वो किसके अंदर आएगी, रिटेल के अंतर्गत आएगी। होलसेल क्या है, sale by way of wholesale dealing. जब यहां पे होलसेल डीलिंग, अब यहां पर क्या रहा होगा, सिंगल सिंगल आर्टिकल, एक एक चीजें ली गई होंगी। अब होलसेल में क्या रहेगा, पूरा बल्क वाला मैटर चलेगा। It means sale to a person for the purpose of selling again. यहां फाइनली क्या होगा, यहां होलसेल में दोबारा बेचा जा रहा है, सेलिंग अगेन, यहां पर ऐसा कुछ नहीं था। And also include a sale to hospital और डिस्पेंसरी और मेडिकल एजुकेशनल और रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है ना। यहां पर क्या है, होलसेल में क्या है कि भाई ये लोग भी ले सकते हैं और यहां पर क्या है, दोबारा से इसको रीसेल किया जा सकता है। तो यहां सिंपल सी बात है, अब हॉस्पिटल, बहुत से हॉस्पिटल जिनके अंदर मेडिकल होते हैं वो दोबारा से उसको बेचते हैं, ठीक है ना। बहुत से रिसर्च इंस्टीट्यूट है जिनके अंदर डिस्पेंसरी होती है या कुछ और पर्पज से भी इस्तेमाल में होता है। तो सीधी सी बात यहाँ पे क्या ध्यान रखेंगे, रिटेल में फाइनली कस्टमर यानी कि उसके आगे रीसेल नहीं होगा, नो रीसेल। यहां पे purpose of, purpose of selling again, wholesale में इतना ध्यान रखेंगे। तो रिटेल में वंस परचेस्ड फाइनली कंज्यूम हो जाएगा, इसमें क्या होगा, दोबारा से सेल करने का पर्पस रहेगा। मेन डिफरेंस यहां पे रखोगे, लैंग्वेज तो फिर की बड़ी भारी सी है, ठीक है ना। तो कानूनी लैंग्वेज होती है, सब कुछ कवर किया जाता है इसके अंदर, चाहे किसी पर्सन को दिया जाए, किसी हॉस्पिटल में जाए, किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में जाए। भाई बहुत से रिसर्च इंस्टीट्यूट ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट माल खरीदते हैं अपने इस्तेमाल के लिए, रिटेल हो गया। बहुत से रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो माल खरीद रहे हैं, ठीक है ना, और यानी कि होलसेल, और फिर क्या हुआ, होलसेल से कहां जा रहा है, इसके पास जा रहा है। तो डिपेंड करेगा, ठीक है ना, ये क्या करेगा, डिपेंड करेगा। रिटेल सेल में क्या आएगा, दोबारा से रीसेलिंग नहीं होगी। क्लियर है बातें? ओके, आगे आते हैं। ड्रग स्टोर क्या होता है, ड्रग स्टोर की बात करें, it means a licensed premises, एक ऐसी जगह जिसको लाइसेंस मिला हुआ है for the sale of drug who do not require the services of qualified person. ध्यान रखना, ड्रग स्टोर जो होते हैं, ड्रग स्टोर जहां पर क्वालिफाइड पर्सन की जरूरत नहीं है, Clear? Chemist and druggist, it means a licensed premises for the sale of drug who requires service of qualified person. Chemist या ड्रगिस्ट ये वो जगह है जहां पर क्वालिफाइड पर्सन तो चाहिए, but where the drugs are not compounded against prescription. यहां पर प्रिस्क्रिप्शन, यहां पे वो चीज नहीं हो रही होगी कि दवा कहीं से पर्चा आया और हम लोग दवाइयां बांट रहे हैं, ये काम नहीं हो रहा होगा, बट यहां पे एक क्वालिफाइड पर्सन चाहिए। फार्मेसी के बारे में हम सब जानते हैं, ठीक है ना। It means a licensed premises for the sale of drug who requires the service of qualified person. अब देखो यहाँ पे कानूनी भाषा देखो, समझो, requires the services of qualified person, direct लिख सकता था हम लोग। यहाँ देखो कितना सिंपल भाषा में लिख सकते हैं। फार्मेसी क्या है? It is a place where drugs are sale with the help of qualified person. Simple भाषा में लिख सकते हैं। यस, बिल्कुल आप अपने एग्जाम में ये भाषा का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। बट ये लैंग्वेज को समझना हमारे लिए जरूरी है। But where the drugs are compounded against the prescription, और यहां पर जो ड्रग है वो कंपाउंड की जाएगी प्रिस्क्रिप्शन के बिहाफ पर, जब प्रिस्क्रिप्शन आएगा किसी डॉक्टर का तभी दी जाएगी। बात समझ में आ रही है? अब अलग-अलग चीजों के लिए अलग-अलग लाइसेंस है हमारे पास, अलग-अलग फॉर्म नंबर है। रिटेल अगर लेना है हमको तो ड्रग अदर देन, ठीक है ना, अगर हमको एल ड्रग बेचनी है जो सी, सी वन और एक्स से अलग है तो फॉर्म 20 भरना पड़ेगा। ड्रग सी, सी वन के लिए फॉर्म 21, शेड्यूल एक्स के लिए फॉर्म 20 एफ भरना पड़ेगा। रेस्ट्रिक्टेड, अब रेस्ट्रिक्टेड क्या होता है? रेस्ट्रिक्टेड में चीज वही आ जाती है। रेस्ट्रिक्टेड में क्या है, जहां पर हमें, आ, एक ऐसा जगह होती है, जैसे कि मान लो एक परचूनी दुकान है, वहां पर झंडू बाम बेच रहा है, मूव बेच रहा है, पैरासीटामोल, ऐसी छोटी मोटी चीजें हैं जिसके लिए हमें क्वालिफाइड पर्सन की जरूरत नहीं है, वो रेस्ट्रिक्टेड लाइसेंस होती है। वो ट्वेंटी ए, ट्वेंटी वन ए चाहिए होता है। होलसेल के लिए बीस बी और इक्कीस बी और शेड्यूल एक्स के लिए बीस जी चाहिए होता है। Wholesale and distribution from motor vehicle, wholesale करना है लेकिन मोटर व्हीकल की हेल्प से, गाड़ी की हेल्प से, तो बीस बी बी, इक्कीस बी बी हमें चाहिए होगा। मोटरसाइकिल वाले केस में हम शेड्यूल एक्स को डिलीवर नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बातें? तो ये कुछ फॉर्म्स थे हमारे पास। अब देखो बड़ा ये सिंपल, बड़े जगह तुम लोग समझ में आ रहा होगा, सिंपल है। होलसेल दो तरीके से हो सकता है, हम दुकान से कर सकते हैं, लोग आएंगे हमसे लेके जाएंगे, हम अपनी गाड़ी का इस्तेमाल करते हुए कर सकते हैं होलसेल, ठीक है ना, फ्रॉम मोटर व्हीकल। अब licence for wholesale of C C one और licence for drug other than C C one. अच्छा ये सब चीजें क्या मोटर व्हीकल वाला, तुम लोग सोचोगे मोटर व्हीकल में यार होलसेल कहाँ होता है? ये बेटा अभी यहाँ पर होता है, कई सारे एरियाज ऐसे होते हैं जहाँ पर, आ, दुकानें अवेलेबल करना हर जगह पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है ना। तो वहां पर एक बड़ी सी गाड़ी रहती है, उसके अंदर दवाइयाँ रहती हैं, जैसे कि तुमने सुना होगा ना मोबाइल हॉस्पिटल, एक गाड़ी रहती है उसका डॉक्टर रहता है, थोड़ी दवाइयाँ रहती हैं और मोबाइल हॉस्पिटल होता है, गांव-गांव जाता है। ठीक उसी तरीके से ये मोटर व्हीकल होती है ये, ठीक है, जहां जरूरत वाले इलाके वहां होता है। अगर तो आप लोग अच्छे शहर से तो वहां जरूरत नहीं पड़ती इन सब चीजों की, ठीक है। तो licence for wholesale C and C one और licence for drugs other than C C one, तो दोनों के लिए अलग लाइसेंस चाहिए होगा, शॉप के लिए भी और मोटर व्हीकल के लिए भी अलग से लाइसेंस चाहिए होगा। तो ये हमें यहाँ पे पर्टिकुलर क्या चाहिए, लाइसेंस चाहिए। सेम इसी तरह रिटेल सेल करना है तो शॉप और वेंडर। शॉप में क्या है, ड्रग स्टोर की शॉप हो सकती है, इसका डेफिनेशन हमने देख ली है। केमिस्ट और ड्रगिस्ट की शॉप हो सकती है, इसकी डेफिनेशन हमने देख ली है। फार्मेसी की चाहिए हो सकती है, इसकी हमने डेफिनेशन देख ली है, ठीक है ना। तो शॉप से रिटेल सेल हो सकता है। और वेंडर्स, वेंडर्स कौन होते हैं, only specified drugs in specified area, कुछ खास दवाई ही ये लोग सेल कर सकते हैं किसी खास एरिया में। मतलब सपोज जो आपका शहर है, केवल ये वहीं की वहीं दवाइयां कुछ ऐसी होंगी जो वहीं के वहीं बेची जाएंगी, उसके बाहर नहीं बेची जाएंगी। बात समझ में आ रहा है, ठीक है। कुछ ऐसी भी दवाइयां होती हैं तो वहां पर एक वेंडर और एक शॉप, ये दो तरीके से चीजें आ जाती हैं। क्लियर है? यहां शॉप ना बोल करके वेंडर बोला है, शॉप शॉप बोलते तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती थी। क्लियर है? ओके, तो आगे आते हैं। अब देखो यहाँ पर बड़ा सिंपल सी चीजें हैं, लाइसेंस की क्या क्या कंडीशन रहेंगी ये सब हम लोग जानते हैं, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, अब समझते हैं चीजों को। Wholesale of schedule C and C one drugs, इसके लिए क्या क्या कंडीशन चाहिए हमें। Following conditions are to be satisfied by the licensee, जिसको लाइसेंस चाहिए वो फॉलोइंग कंडीशन क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, ताकि जिससे कि उसे शेड्यूल सी सी वन की ड्रग मिल सके, ठीक है। The licence should be displayed in a prominent part of premises open to the public. जो लाइसेंस उसको मिलेगा, तो हम लोगों ने देखा होगा जब मेडिकल स्टोर पे जाते होगे एक लाइसेंस टांगा रहता है, कुछ लोग अंदर टांग के रखते हैं, एक्चुअली वो फ्रंट पे रहना चाहिए सामने, ताकि उसको पढ़ने में आ सके, तो वो लाइसेंस सामने टांग के रखेगा। The licence must have adequate premises which should not less than 10 square metre. जो लाइसेंसी होगा वो जो जगह होगी इतनी पर्याप्त होनी चाहिए कि उसमें सामान आराम से आ सके और वो 10 स्क्वायर मीटर से कम नहीं होगा। इक्विप्ड विद, उसके अंदर सारी फैसिलिटीज होंगी for the proper storage of drug, है ना। ड्रग को तो स्टोर करना ही है, अगर वही चीज नहीं होगी तो फिर फायदा क्या होगा। लाइसेंसी शुड मेंटेन रिकॉर्ड, वो सारे रिकॉर्ड मेंटेन करेगा related to all purchases and sale. क्या उसने माल खरीदा, क्या बेचा, वो सारे रिकॉर्ड मेंटेन करेगा। विद पर्टिकुलर सच एज, क्या क्या होना चाहिए रिकॉर्ड में, डेट ऑफ परचेज और सेल होनी चाहिए, name address of the person from whom purchase and to whom sold, है ना। ये तो होता ही होलसेल में, किससे माल आया, किस कंपनी से माल आया, किस दुकानदार को बेचा, किस मेडिकल स्टोर को बेचा, ये सब तो रहता ही है। Name and quantities of drug, क्या क्या दवाइयां बेची, किस बैच नंबर की दवाइयां थी, वेरी इंपॉर्टेंट। बैच नंबर अगर मैच नहीं करता है तो डीआई दुकान पे आकर के पता होगा जिन लोगों का मेडिकल स्टोर है, बैच नंबर मैच करना बहुत जरूरी होता है। Name of manufacturers of drug, ठीक है ना, कौन उसका मैन्युफैक्चरर है ड्रग का, वो भी नोट करना जरूरी होता है। आगे, drug should be purchase from duly signed manufacturer. Drug सिर्फ और सिर्फ जो ड्यूली साइंड होता है, जो ऑथराइज्ड मैन्युफैक्चरर होते हैं, सिर्फ उनसे परचेज करना है। Drug should be sold only to those person who are licensed to retail them. अब होलसेल किसको बेचेगा? रिटेल वाले को। तो drug should be sold, drug केवल उनको बेचा जाएगा जिनके पास लाइसेंस है रिटेल करने के लिए, रिटेल सेल करने के लिए। The licence should comply with all the provisions as per the act. Licensee को सारे की सारी कंडीशंस या प्रावधान करने हैं, फॉलो करने हैं, जैसे कि एक्ट में कहा गया है। तो देखो ये थोड़ा सिंपल सा काम है ना। क्या करना है लाइसेंसी को? प्रॉपर मेंटेन, रिकॉर्ड मेंटेन करना है, कहाँ से खरीदा है, किसको बेचा है वो मेंटेन करना है, स्टोरेज कंडीशन प्रॉपर होनी चाहिए, जगह प्रॉपर होनी चाहिए। ये बात तो नॉर्मल है, सबको पता है, ठीक है। प्रॉपर मैन्युफैक्चर से ही खरीदना है, केवल दुकानदारों को ही बेचना है जो मेडिकल वाले हैं, ठीक है, और एक्ट के अकॉर्डिंग ही चलना है। भाई ये तो बच्चा ही बता देगा, कर लोगे। देखो कितना आसान है, एक बार आंखें बंद करो और सोचो कि यार यार ये तो बड़ा सिंपल सा काम है, है ना, ये तो हमको पता ही है पहले से, तो नया क्या पढ़ रहे हैं? यस, बिल्कुल हम नया नहीं, कुछ नहीं पढ़ रहे, सिर्फ उसी चीज को जो जानते हैं उसको कानूनी भाषा के तहत पढ़ रहे हैं और कुछ नहीं है, ठीक है ना। अब वो सी सी वन के तहत था, अब wholesale of drug other than those specified in schedule C C one, ये मैंने हेडिंग अलग अलग कर दी, बाद में कंडीशन दोनों में सेम ही है। Drug should not be sold to any person who do not hold the license for the retail sale or distribution of drug of the class. The general conditions as mentioned above, वो सारी ऊपर वाली हैं, ठीक है। होलसेल फ्रॉम मोटर व्हीकल, ये अलग आ जाता है। तो होलसेल जो अपना शॉप से आ जाता है उसकी ये सारी कंडीशन है, क्लियर है। ये सब तो जनरल है, मैंने कहा ना आंखें बंद करके सोचा मजा आया होगा, अरे ये तो सब पता है हमें। एक बार आंखें बंद करके जो मेरे वर्ड्स होते हैं ना उनको जरा माइंड में क्विक करके एकदम से रिकैप कर लिया करो, देखो बड़ा मजा आएगा। लॉ की भाषा फिर कह रहा हूं डिफिकल्ट होती है, होती बड़ी आसान है, समझ जाओगे, ठीक है। अपनी भाषा में लिखना भी, ठीक है, इसीलिए मैं कहता हूं साथ साथ में कॉपी पेन लेके बैठो, जो चीजें उसको अपनी भाषा में करते चलो, हिंदी में कर लो सबसे अच्छा, जो तुम्हारी लैंग्वेज तुमको आसान लगती है, फिर बाद में उसे कन्वर्ट करते रहना। अब मोटर व्हीकल से बात कर लें, the general condition as mentioned above, general condition सारी की सारी वही है जो है ना कि दिखाना है प्रीमाइसेस, वो सारी बातें हैं। Separate licence is necessary for schedule C C one drug and other than those specified in C C one, उसके लिए लाइसेंस अलग अलग चाहिए होगा। The licence should be displayed in the prominent place in the vehicle, vehicle में जो एक प्रॉपर जगह होगी, लोकेशन होगी, हाँ वहां पर एक लाइसेंस होना चाहिए। भाई जो गांव में, तुम क्या सोचते हो, जो मोबाइल हॉस्पिटल गाड़ियों में आते हैं, गांव-गांव जाते हैं, उनका भी लाइसेंस बनता है प्रॉपर। अगर कोई पूछ दे वहां पर, आगे कोई अथॉरिटी चेक कर सकते हो, हाँ भाई दिखाओ, जो उसके अंदर डॉक्टर या नर्स जो भी बैठे हुए हैं कि तुम घूम रहे हो, दिखाओ तुमको किसने दिया ये, तो लाइसेंस दिखाना पड़ेगा। ठीक इसी तरह इनके भी लाइसेंस होते हैं, वो सामने टंगा होना चाहिए। बात समझ में आ रही है?
The licence should be displayed in the prominent, ठीक है, प्रोमिनेंट जगह पर रखा होना चाहिए। Drug may also be distribute to government hospital और इंस्टीट्यूशन, ड्रग गवर्नमेंट हॉस्पिटल और इंस्टीट्यूशन को भी सेल किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस टॉपिक में कुछ बहुत बड़ा समझने जैसा कुछ नहीं है, सब बेसिक चीजें हैं, बस ये समझना था कि हाँ यही चीज है। कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्या वाकई में इसमें यही पढ़ना है, इतना सा ही था? यस, इतना सा ही था, यही है, बस लिखने के तरीके में अंतर है। रिटेल सेल सबको पता है, retail sale from shop, facility as per schedule N, हमको पता है शेड्यूल एन में सारी बातें लिखी हुई हैं, है ना, क्या क्या होना चाहिए। Purchased only from licensed wholesaler, जाहिर सी बात है जो लाइसेंस होलसेलर उनसे ही खरीदना है। No sale of specified drug, जो ऊपर हमने मेंशन किया जो वेंडर्स बेचते हैं वो नहीं होंगी इसके अंदर। Separate licence for schedule C, C one and X drug, उसका लाइसेंस अलग होगा। सेल अंडर क्वालिफाइड सुपरविजन, जो क्वालिफाइड पर्सन होगा, फार्मासिस्ट होगा, उसी के अंडर में होगा। सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं, सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं। इंस्पेक्शन, अगर ड्रग इंस्पेक्टर चाहेगा तो टाइम टाइम पे उसका इंस्पेक्शन कर सकता है। Sale of specified household drug from the drug store, जो हाउस होल्ड ड्रग्स हैं, विक्स है, झंडू बाम है, मूव है, वो सारी यहाँ पर सेल हो सकती हैं। तो एक्चुअली देखा जाए तो रिटेल सेल फ्रॉम शॉप कुछ और नहीं है, एक्चुअली ये सिंपल सी किसकी बात हो रही है, अपनी फार्मेसी की बात हो रही है। तो फार्मेसी को ध्यान में रखते हुए क्या-क्या कंडीशंस हैं वो सारी यहाँ पे लिख सकते हो। दो तीन बातें थोड़ी सी बस हैं कि हमें सारी फैसिलिटी शेड्यूल एन के हिसाब से और ये लाइसेंस किसके अकॉर्डिंग चाहिए होता है, ये दो तीन बातें ध्यान रख लोगे फिर तो बात बाकी सबको पता ही है कि भैया हमें दवाई किससे लेनी है, होलसेलर से लेनी है जो लाइसेंस धारी है, ठीक है। हमें एक क्वालिफाइड पर्सन चाहिए, हमें एक लोकेशन एरिया चाहिए, ठीक है, सारे रिकॉर्ड मेंटेन रखने हैं, ये बात तो सबको पता है। डीआई आके इंस्पेक्शन कर सकता है, हम जनरल हाउस होल्ड ड्रग भी रख सकते हैं, ये बात हम सबको पता है, ठीक है। मजा आ रहा है? <laughs> चलो आगे आते हैं। Licenses for chemist and druggist shop and pharmacy, ठीक है ना। तो अब यहां पर आ जाते हैं हम्म, रिटेल सेल, वो कहीं ना कहीं चीजें कॉमन हो जाएंगी यहां पर। अब यहां पर क्या, केमिस्ट, ड्रगिस्ट शॉप और फार्मेसी। अब देखो यहां पर चीजें कॉमन होने वाली हैं। The licence granted subject to the following condition, क्या कंडीशन होगी? The licensee must have adequate premises, जो जो लाइसेंस लेना चाहता है उसके पास पर्याप्त जगह होनी चाहिए, पूरी सुविधाएं होनी चाहिए, फैसिलिटी फॉर प्रॉपर स्टोरेज, ताकि ड्रग को स्टोर कर सके। Under the supervision of competent person, एक क्वालिफाइड पर्सन होना चाहिए for the sale and distribution of drug, drug की सेल और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। देखो वही सारी बातें हैं। सारी रिक्वायरमेंट कैसी होनी चाहिए, एज पर शेड्यूल एन के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। Must obtain the permission to sell additional category of drug, और कुछ एडिशनल कैटेगरी ऑफ ड्रग बेचना चाहते हो तो उसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। Licence must maintain record of drug, सारे रिकॉर्ड ड्रग के मेंटेन करने हैं। Licensee must allow inspector to inspect the premises and to check the record. Licensee जो लाइसेंस धारी है, इसके पास लाइसेंस है, वो इंस्पेक्टर को आएगा चेक करने के लिए, ड्रग इंस्पेक्टर तो उसे अलाउ करेगा, उसे रोक नहीं सकता, पेनल्टी पड़ जाती है। Licensee must inform to licensing authority about any changes in qualified staff. अगर आपका फार्मासिस्ट वगैरह कभी चेंज होता है तो उसका आप जानकारी किसको दोगे, लाइसेंसिंग अथॉरिटी को दे दोगे।
Precaution must be taken during the storage of schedule C C one drugs. उसकी स्टोरेज के लिए खास फ्रिज वगैरह रहता है, तो सारी कंडीशन हमको क्या करनी है, फॉलो करनी है। क्लियर है? देखो लगभग सेम ही सेम है ये कंडीशन, इसमें खास क्या है तो मैं कंडीशन ध्यान रख लेनी है। कंडीशन सबके लिए लगभग क्या है, सेम है। दो तीन बातें थोड़ा सा होलसेल रिटेल में अलग हो जाता है, बात बाकी क्या है कॉमन है। चाहे तुम रिटेल में केमिस्ट ड्रगिस्ट फार्मेसी कर लो, चाहे सिंपल रिटेल कर लो, लगभग क्या आता है दोनों में सेम आता है। अब हमें एक चीज का खास ध्यान रखना है, शेड्यूल सी सी वन के ड्रग के लिए तो ये सब चीजें थी, कुछ एक्स्ट्रा बातें हमें जो ध्यान रखनी है शेड्यूल एक्स के लिए। कौन बताएगा शेड्यूल एक्स क्या होता है? फटाक से कमेंट, ठीक है, देखो क्या होती है। ओके समझ गया मैं, <laughs> ठीक है। तो साइकोट्रॉपिक ड्रग जो होती है, दिमाग से रिलेटेड दवाइयां जो होती हैं, ठीक है ना, हम लोगों ने खूब पढ़ रखा है। इसमें क्या लिखा रहता है, एक्स आर एक्स करके लिखा रहेगा, तमाम बातें हम लोग इसमें पहले पढ़ चुके हैं। तो कह रहा है drugs specified in schedule H and X should be sold only on prescription of RMP, यानी कि जब डॉक्टर का पर्चा आएगा तभी आपको ये दवाइयां बेचनी है, अदरवाइज नहीं बेचनी है। In case of schedule X drug the prescription should be in duplicate and should be retain for two year, यानी कि उसको हमको एक कॉपी रख लेनी है फोटोकॉपी करके, और कम से कम दो साल तक उसे मेंटेन रखना है। कभी डीआई ने आके पूछा कि भाई ये दवा तुम्हारे पास शेड्यूल एक्स है, ये सेल हुई है, इसका दिखाओ किसने लिखा था इसको, तो तुम्हारे पास होना चाहिए देखो इन डॉक्टर साहब ने लिखा था। फिर तुम्हारी टेंशन खत्म, अगर उस ड्रग को लेकर कोई दिक्कत है तो वो उस डॉक्टर से मुलाकात होगी, तुम्हारा कोई टेंशन नहीं है। फिर the cash और credit bill should bear a signature of customer with his address, है ना, कैश और क्रेडिट बिल पर कस्टमर का सिग्नेचर होना चाहिए उसके एड्रेस के साथ, शेड्यूल एक्स के लिए केवल। Separate bound and page register should be maintained for supply in which separate sheet should be allotted for each drug, ठीक है ना। Separate bound and page register, एक बंधा हुआ रजिस्टर, ऐसे नहीं खुले पेज नहीं, बाउंड एंड पेज, देखो साफ साफ कहा गया है इसमें, यही तो होती है कानूनी भाषा। तुम अगर कह दो, जैसे सपोज तुम्हें मैं बताता हूं मैं कि एक कागज ले लो, सपोज मेरे पास यहाँ पर एक कागज है, लेट जैसे कि मान लो ये कागज है एक, ठीक है, तुमने कहा कि देखो सर मेरे पास ये रिकॉर्ड है, फाड़ के फेंक देगा वो इसको। क्या लिखा हुआ है? बाउंड एंड पेज रजिस्टर, ऐसा रजिस्टर जो बाइंडेड है गत्ते वाला, ठीक है, और जिसके अंदर पेज हो। कानूनी भाषा में सब स्पष्टिफाई होता है, मतलब समझ रहे हो, सारी चीजें जस्टिफाई होती हैं, एक एक वर्ड लिखा हुआ है, आप बच नहीं सकते कानून, इसीलिए इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी टफ हो जाती है। बंधा हुआ और पेज वाला रजिस्टर, बात समझ रहे हो, should be maintain for supply in which separate sheets, जो उसके अंदर के पेजेस हैं, should be allotted for each drug. मान लो तुम्हारे पास तीन चार कैटेगरी ड्रग है, तो हर एक पेज पे अलग ड्रग का नाम लिख करके जैसे पर्चा आता जाएगा उसे मेंशन करते जाओगे। जो लोग ये काम करते हैं, मेडिकल स्टोर वाले कुछ लोग होंगे जो देख रहे होंगे इस लेक्चर को, उनको मेरी ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, और बात बाकी सबको ही आ गई होगी, लेकिन वो लोग तो प्रैक्टिकल करते हैं तो उनको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। The following particular should be enter at the time of supply, ये सारी एंट्री होनी चाहिए। डेट डालनी है कब बेचा, opening and closing stock of drug on the that day, जिस दिन लिखोगे उस दिन कितना ड्रग था और लास्ट में कितना बचा।
ठीक है, बिल नंबर के साथ। Name of drug, its manufacturer, name and batch number, drug को किसने बनाया, ड्रग का क्या नाम है, उसका बैच नंबर क्या है। Name and address of the purchaser, किसने खरीदा है। डेट ऑफ प्रिस्क्रिप्शन, किस कब प्रिस्क्राइब किया गया। Name and address of RMP, किस डॉक्टर ने उसको लिखा है, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर ने। सिग्नेचर ऑफ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, जिसने उसे बेचा है। Under those whose supervision supply is made, जिसके अंडर ये सप्लाई हुई है। Supply of drugs to medical practitioner and other institution should be preserve for at least 3 year from the date of supply, ठीक है ना। उसके अलावा क्या कह रहा है, supply of drugs to medical practitioner and other institution should be, medical practitioner या किसी और को आप देते हो तो 3 साल तक का क्या करोगे, उसको मेंटेन करोगे। क्लियर है? तो ये सारी बातें थोड़ी एक्ट्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। आगे आते हैं, जनरल लाइसेंस हमारे वही सब थे। जनरल लाइसेंस क्या होते हैं, is granted to a person who have premises, जिसके पास जगह होती है for business and who have engage the, uh, services of qualified person. देखो जो क्वालिफाइड पर्सन यानी कि फार्मासिस्ट की, uh, देखरेख में अपना बिजनेस चला रहा है, सेल का, परचेज का, है ना, कंपाउंडिंग का, डिस्पेंसिंग का, वो हो गया general licence. Restricted licence under form 20A और 21A, this licence issue to those applicants, उनको दिया जाता है जिन्होंने अप्लाई किया, who want to sell drugs without the supervision of competent individual, जहां पर फार्मासिस्ट की जरूरत नहीं है भाई, क्योंकि विक्स हुआ, ठीक है, अपना बाम हो गए, ये भी मेडिकल कैटेगरी में आते हैं। आप अगर कोई ऐसी जनरली बेचोगे इनको तो क्या होगा, डीआई आके पकड़ लेगा। बट ये बेचने के लिए भी फॉर्म होता है, लोग बेचते हैं ऐसी, गलत होता है, ये फॉर्म होता है इसका अलग से, ठीक है ना। तो ये सब चीजें क्या है, ये रेस्ट्रिक्टेड लाइसेंस। रेस्ट्रिक्टेड मतलब जहां पर सुपरविजन, यहां पर हम सिंपल याद रखते हैं without the supervision of competent individual, या फिर सिंपल याद रख लो यहाँ पे बिना फार्मासिस्ट के, बिना फार्मासिस्ट के दवाई बेच रहे हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं, रेस्ट्रिक्टेड। ऐसे लाइसेंस को हम लोग क्या कहते हैं, रेस्ट्रिक्टेड लाइसेंस, ठीक है। नाउ अब देखें जरा क्या है आगे हमारे पास, classes of drug prohibited for wholesale, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। होलसेल कह लो या सेल कह लो, होलसेल कह लो या सेल कह लो, ठीक है ना। एक और इसमें लाइन जोड़ दें आगे क्या, मैन्युफैक्चर, हम लोग एक और है ना जो मैन्युफैक्चर ऑफ ड्रग में पढ़ा था हम लोगों ने, वही सारी कहानी तुम यहाँ पे लिख सकते हो। तो मिसब्रांडेड आ गया, कौन सी दवाइयां होंगी, मिसब्रांडेड, स्पूरियस, अडल्ट्रेटेड। अब मैं सबको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं। एनी पेटेंट ऑफ प्रोप्राइटरी मेडिसिन, जो पेटेंट है जिसको कोई और नहीं बेच सकता, जिसने उसके ऊपर राइट लिया हुआ है। Any drug which claims to cure और prevent any disease और एलिमेंट एज डिस्क्राइब्ड इन जे, है ना, जो एच आई वी वगैरह के लिए थी, कहते थे लोग कि एच आई वी वगैरह को ठीक कर देंगे, बट वो एक्चुअली ठीक नहीं होती, वो गलत गलत क्या होता है, उनकी ब्रांडिंग होती है। Any drug manufactured और imported in contravention of the act, जो एक्ट का उल्लंघन कर रहा हो। Drug whose date of expiry has expired, उसकी एक्सपायरी निकल गई है। Drug intended for supply to central government health scheme और गवर्नमेंट हॉस्पिटल और इंस्टीट्यूशन, यानी कि जो सरकारी दवाइयां हैं आप उन्हें बेच नहीं सकते हो। बात समझ में आई?
फिजिशियन सैंपल होते हैं, फिजिशियन सैंपल के लिए होते हैं, बेच नहीं सकते, लेकिन हम सबको पता है धड़ल्ले से बिकती हैं दवाइयां वो। Drugs not intended for sale, जिन दवाइयों का सेल करने के लिए प्रोहिबिटेड है, मना किया गया, उनको नहीं बेचना है। क्लियर है? तो ये तो बड़ा सिंपल था, यहाँ पे कुछ नहीं है, मन से बना के लिख सकते हैं ये तो, है ना, थोड़ा सा दिमाग लगा लें, कॉमन सेंस, तो ये वाला तो क्वेश्चन ऐसे हो गया। अब आते हैं अपने रिकॉर्ड्स पे। हमारे पास एक हेडिंग दे रखी है हमारे कोर्स में कि बताओ भैया कैसे कैसे रजिस्टर या रिकॉर्ड फार्मेसी में मेंटेन करने पड़ते हैं। तो देखो, एक लीगल रिकॉर्ड होता है, ठीक है, एक पेशेंट रिकॉर्ड होता है, एक फाइनेंशियल रिकॉर्ड होते हैं। तीन तरह के रिकॉर्ड हो गए। लीगल रिकॉर्ड जिसके अंदर क्या होगा, disposition of drug, distribution of poison and hazardous substance, है ना, ड्रग कहां कहां डिस्पोज किया गया है, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है पॉइजन और हजार्डस सब्सटेंस का। Patient record, patient drug history, उसमें तमाम बातें रहेंगी पेशेंट को लेकर, टाइप एंड अमाउंट कितना दिया गया है, reducing drug problem and interaction, तमाम बातें उसकी लिखी रहती हैं। फाइनेंशियल रिकॉर्ड जिसमें लोन, एक्सपेंस, इनकम, तमाम जो हो रहा होता है शॉप का, वो यहाँ मेंटेन रहता है। अच्छा, ये हर दुकान पे नहीं होता, जो छोटी दुकान है वहां सबकी जरूरत नहीं पड़ती है, वहां एक आध कम भी हो जाएगा, जैसे कि जहाँ पे ये सब चीजें नहीं होंगी तो वो रजिस्टर बनाना पड़ेगा, नील नील कर दोगे, ठीक है। फाइनेंशियल रिकॉर्ड लोन वगैरह कुछ नहीं है तो रजिस्टर बनेगा, फाइनेंशियल दिखाना पड़ेगा, हाँ फाइनेंशियल रजिस्टर है बट नील हमारा कुछ नहीं है। अब आजकल क्या हो गया है, कंप्यूटर लग गए हैं। क्या लग गए हैं? कंप्यूटर लग गए हैं दुकानों पे, है ना, जो थोड़ी बड़ी दुकानें होती हैं, तो कहीं ना कहीं ये रिकॉर्ड अब कंप्यूटर में रहते हैं। कंप्यूटर में कौन कौन से रिकॉर्ड रहेंगे? ओके, सिस्टमेटिक, मैनेजरियल, प्रोफेशनल और क्लिनिकल सपोर्ट और अकाउंटिंग। अकाउंटिंग मतलब अपना आ गया यही फाइनेंशियल। तो देखो यहाँ पर क्या है, सिस्टमेटिक में क्या है, प्रिपरेशन ऑफ प्रिस्क्रिप्शन लेवल, है ना, पर्चा टाइप होता है, पेशेंट का नाम वगैरह सब कुछ। प्रोवाइड रिसिप्ट फॉर पेशेंट, फिर पेशेंट को रिसीप्ट दे दी जाती है। Calculation of total prescription cost, order quantity, सब कुछ उसके अंदर मेंशन रहता है। मैनेजरियल, डेली सेल कितनी हुई है, सेल एंड फाइनेंशियल एनालिसिस, कितनी सेल हो गई है, कितना स्टॉक बचा है, तमाम बातें। Professional, storing of information on drug and other allergies, अगर कोई रिएक्शन आई है, मान लो पेशेंट दवा ने डॉक्टर ने दवा लिखी और किसी पेशेंट को रिएक्शन हो गई या दिक्कत हो गई, वो आगे रिपोर्ट करता है, वो उसको नोट करेगा, चढ़ाएगा उसको, ठीक है ना। ड्रग फूड इंटरेक्शन, कोई फूड इंटरेक्शन हो गया, address of physician and phone number, तमाम बातें रहती हैं इसके अंदर। क्लिनिकल सपोर्ट क्या रहेगा, पेशेंट को एजुकेट करना, है ना, उसमें एक पर्चा रहता है, छाप के दे देगा, भाई ये मत खाना, ये मत खाना, ये पीना, ऐसे सोना, ऐसा करना। फार्मासिस्ट काउंसलिंग एक्टिविटी, फार्मासिस्ट ने क्या काउंसिल करना है उसको, वो रहेगा सब कुछ। ड्रग की मॉनिटरिंग रहती है, ड्रग खाया, अच्छा फायदा हुआ, नहीं हुआ, क्या, तमाम बातें। Accounting and business management, record keeping analysis, सारा रिकॉर्ड रहता है उसके अंदर। तो ये आजकल सारा काम किसने ले लिया है, जो रिकॉर्ड वाला रजिस्टर या रिकॉर्ड वाला है, वो रजिस्टर अब कहां चला गया, एक्चुअली कंप्यूटर बेस पे हो गया है, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में ये वाला पॉइंट भी डालोगे तुम लोग, क्योंकि आजकल अब रजिस्टर की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन अब अपने पास क्या हम लोग रजिस्टर बोलते हैं, तो रजिस्टर की जगह आजकल क्या चलता है, कंप्यूटर चलता है। डी आएगा तो खट से तुम एक बटन मारोगे, पूरा प्रिंट निकल के आ जाएगा, वही उसका क्या हो जाएगा, रिकॉर्ड में माना जाता है। क्लियर है बातें, ठीक है।
बात समझ में आ रही है? ओके, तो ये था हमारे पास सेल ऑफ ड्रग के बारे में सारी बातें, और ये अपना mind nurture ऐप, ठीक है ना। काफी बच्चे जुड़ चुके हैं इससे और काफी बच्चों को फायदा हो रहा है इससे। तो तुम लोग भी क्या करना है, रिवाइज करना है। ऐप से जुड़ना वो तुम्हारे ऊपर है, जुड़ना कि नहीं जुड़ना है, लेकिन रिवाइज करना है और पढ़ना है, ठीक है ना। पढ़ते रहोगे, रिवाइज करते रहोगे, कोई भी दिक्कत आ रही किसी भी चीज को लेके, मेरा फोन नंबर यहाँ पर है, कॉल करें मुझे, अपने डाउट्स क्लियर करें, चाहे वो ऐप को लेकर के हो या कोर्स को लेकर के हो, ठीक है। लेकिन एक काम पक्का करें, पढ़ें और रिवाइज करें, ठीक है। All the best.